Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? आप मेरी आवाज़ सुन रहे होंगे, बहुत ज़्यादा मेरी गला तीन चार दिन से ख़राब थी। अभी आज मेरा आवाज़ थोड़ा सही लग रहा है। मैं इसी वजह से वीडियो नहीं बना रही थी क्योंकि बिल्कुल भी मैं बोल नहीं पा रही थी ठीक से। तो आज मेरा जब गला थोड़ा सा साफ़ हुआ तो मैंने सोचा कि वीडियो बना लेते हैं। मैंने पूरे वीडियो में वॉइस ओवर करा है, सामने से कुछ भी नहीं बोला इसी वजह से, क्योंकि मॉर्निंग का ये टाइम है, प्रियांशी चली गई है स्कूल और ये सारे सामान मेरे मिल्क बास्केट से हमने ऑर्डर करा था, वो सुबह सुबह आ जाता है, तो वो सब निकाल के मैं रख रही हूँ। यहाँ पे हमने शुगर, अनियन, मैगी ये सारी चीज़ें मंगवाई थी। दही, पनीर, ब्रेड है और करेले हैं, बहुत सारी सब्जियाँ, एक खजूर है, हमारा खजूर भी ख़त्म हो गया था तो हमने वो सारे मंगवा लिए। और शाम में सब्जियाँ लेकर के आए थे वो सब भी यहाँ पे रखा हुआ था, तो उन सबको मैं अभी धो करके रख दूँगी। तो इन सबको निकाल लेती हूँ पहले, उसके बाद फिर इन सबको धोने के बाद मैं रखूँगी फ्रिज में। तो सारी चीज़ें रखने के बाद सारे सामान हमने रख दिए, सब्जियाँ रख दी। अब मैं आ गई हूँ बेडरूम में और मेरे बेड का हाल देख सकते हो। सुबह सुबह प्रियांशी जाती है तो सुबह इतना टाइम नहीं मिलता, उठ करके उसको उसके लिए लंच बनाना, उसको रेडी करके भेजना, उसके बाद का हमारा ये सारा काम रहता है। बेड वेड जो भी बिखरे पड़े हैं सबको सेट करना, तो अभी मैं सारे सेट कर दूँगी बेड को। तो ये चादर वादर मैं समेट देती हूँ। पीछे आप देख रहे होंगे मॉस्किटो नेट, तो हाँ हम मॉस्किटो नेट लगा के ही सोते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत मॉस्किटो है। अभी तो कुछ दिनों से फिर भी कम गया है, लेकिन कुछ दिन पहले तो बहुत ज़्यादा था, तो इसलिए हम लोग मॉस्किटो नेट लगा के सोते हैं। बॉटल बॉटल जो भी यहाँ पे रात में पानी लेके सोते हैं तो वो सब हटा दिया हमने। और ये हमारा बेड हो गया है सेट। अब मैं करूँगी ब्रश। तो अब बारी है ब्रश करने की, तो फटाफट से मैं ब्रश कर लेती हूँ। मेरी pregnancy का नौवां महीना चल रहा है और नाइन नाइन मंथ pregnancy में बिल्कुल भी आसान नहीं होता कुछ भी करना। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं खुद को थोड़ा एक्टिव रखूँ, इसीलिए मैं मॉर्निंग में प्रियांशी के लिए लंच वगैरह बनाती हूँ, उसके बाद सारा काम करती हूँ। तो हमारा ब्रश हो गया है और हम कोई भी स्किन केयर वगैरह फॉलो नहीं करते हैं क्योंकि मैं ऐसे ही मॉर्निंग में बस फेस धो लेती हूँ प्लेन वाटर से और कोई फेस वॉश और ये वो कुछ यूज़ नहीं करती हूँ। अभी मेरा नाइन मंथ चल रहा है और मुझे कुछ भी करने का मन भी नहीं करता और मैं उतना ज़्यादा केयर करती भी नहीं हूँ अपनी <laughs> स्किन की। मैं इसी तरीके से बस प्लेन वाटर से फेस को वॉश करती हूँ। नहाने टाइम मैं फेस वॉश यूज़ करती हूँ, बट ऐसे मॉर्निंग में या नाइट में मैं कभी भी स्किन केयर रूटीन को फॉलो नहीं करती। इन दिनों तो बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। तो यहाँ पे मेरा फेस भी वॉश हो गया, सब हो गया और ब्रश हो गए। अब हम सुबह में खाली पेट एक टैबलेट लेते हैं, तो मैं वो टैबलेट यहाँ पे ले लूँगी। और टैबलेट लेने के पंद्रह बीस मिनट बाद ही हम कुछ खाएंगे। वैसे तो मुझे आजकल कुछ खाया भी नहीं जाता है, मैं पानी भी पीती हूँ तो मेरे आ, मेरे को अजीब सा फील होता है। <clears throat> तो अभी मैं आ गई किचन में और यहाँ पे मैं कर रही हूँ दूध गरम। तो सुबह सुबह मैं आज लूँगी दूध। तो दूध गरम हो गया हमारा, तो दूध को निकाल लेते हैं कप में। और अब मैं इसमें डालूँगी प्रोटीन पाउडर। प्रोटीन पाउडर अभी तक मैंने एक डब्बा भी नहीं ख़त्म किया है क्योंकि मुझे अच्छा ही नहीं लगता। तो प्रोटीन पाउडर मैंने दूध में डाल लिया और साथ में हम लेंगे खजूर, उसके बाद एक बनाना। बस यही है हमारा आज का मॉर्निंग का मील। तो आज हम यही खाएंगे, दूध, खजूर और केला। ये हमारा pregnancy का नाइन मंथ चल रहा है और नाइन मंथ में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है मुझे कि मैं क्या ही बताऊँ। मेरे, मेरे मुझे सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रही है। मैं कुछ भी खा पी रही हूँ तो मुझसे खाया ही नहीं जा रहा है। जब भी कुछ खाने को बैठती हूँ या फिर कुछ मैं अगर पानी भी पी लूँ तो वो मेरे गले में अटक जाती है। लगता है जैसे कि वो आ, मैं खा ही नहीं पा रही हूँ। मेरे को इतनी सांस फूलती है, मैं ब्रेथलेस हो जाती हूँ कभी कभी। तो बहुत ज़्यादा परेशानी बढ़ गई है, मेरे को पेन भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। मुझे दो तीन दिन बाद डॉक्टर के पास जाना है, क्या होता है देखते हैं। और हमारी जो डिलीवरी का डेट है वो उसमें अभी थोड़ा सा टाइम है। तो मेरे कोई ना यहाँ पे सीने में बहुत दर्द होता है, मेरी सांसें बहुत ज़्यादा फूलती है। तो बस यही सब प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा परेशानियों से गुज़र रहे हैं। लेकिन बस कुछ दिन की और बात है और अच्छे से बस डिलीवरी हो जाए यही चाहती हूँ। तो इस वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं बना पाऊँगी, मैं कंटिन्यू नहीं कर पाऊँगी इस वीडियो को, तो मैं इतना ही पे वीडियो को एंड कर दूँगी। अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो आप लाइक कर सकते हो, Subscribe कर सकते हो और शेयर कर सकते हो। मैं आपको एक और नए वीडियो में मिलूँगी एक और नई चीज़ों के साथ। तो तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.